अरपारेडियो.com की प्रस्तुती इतिहास का अभ्यास वाच्यक्स्वर अनुच श्रीवास्तो भारतिय राश्ट्रीय आंदोलन 1885 इस्वी से 1989 इस्वी तक राजनीतिक स्थिती कॉंग्रेस की स्थापना 1857 की क्रांती के असफल होने के बावजूद भारतियों में अंग्रेजी शासन के विरुद्ध असंतोष विद्यमान था भारत में अंग्रेजी शिक्षा वपश्चमी सभ्यता के संपर्ग के फलस्वरूप एक मध्य वर्गी पुद्धी जीवी वर्ग का उदय हो रहा था इस वर्ग के प्रतिनिधियों द्वारा दिसंबर 1885 इसवी में मुंबई में भारतिय राश्ट्रिय कॉंग्रेस की स्थापना की गई प्रारंब में कॉंग्रेस की नीती ब्रिटिश सरकार से सहयोग की रही इसके नेता समवैधानिक तरीकों से भारतियों को स्वशासन देने के पक्षधर थे यद्यपी इन नरम पंतियों का ब्रिटिश शासन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा फलस्वरूप उग्र राष्ट्रवाद का विकास हुआ उग्र राष्ट्रवाद का जन्म 19. सदी के अंत तक कॉंग्रेस पर उदारवादियों का ही प्रभाव रहा उन्हीं के प्रयास से 1892 इस्वी में परिशद अधीनियम भी पारित हुआ था धीरे धीरे सरकार की नीती से उन्हें भी निराशा होने लगी थी 20. सदी के आरंब होते ही भारती राष्ट्रिय जीवन में नई भावनाओं का उदै हुआ कॉंग्रेस के युवा वर्ग के नेताओं की उदारवादियों की भिक्षाटन विनय पूर्वक मांग की नीती में तनिक भी आस्था नहीं रही लोक मान्य बाल गंगा धर्तिलक, विपिन चंद्रपाल, अरविंद खोश, लाला लाशपत राय आदी इस नए वर्ग के प्रमुख नेता थे ये सभी उदारवादियों को तिरसकार के दृष्टी से देखते थे और उग्रवादी या उग्र राश्ट्रवादी कहलाए उग्रवादी आंदोलन के कारण भारत में उग्रवादी आंदोलन के कारण कुछ इस प्रकार है पहला, समवैधानिक आंदोलन की विफलता, उधारवादियों यानि नरम दल के नेताओं की आसफलता के कारण युवकों का वैधानिक कारियों पर जरा भी विश्वास नहीं रहा. उन्हें विश्वास हो गया कि हाथ पैर जोडने से स्वतंत्रता कभी नहीं मिलेगी. इसके लिए शक्ती संचय करना होगा, तथा क्रांतिकारी उपायों का सहारा लेना होगा. इस संबंद में ये उलेखनी हैं कि 1992 के अधिनियम द्वारा जो सुधार हुए थे वे पूर्णतह निराशा जनक थे. घैर सरकारी सदस्यों का निर्वाचन जनता द्वारा प्रत्यक्ष र रास्ता अख्तियार करना ही होगा. दूसरा प्राक्रितिक प्रकोप अकाल और प्लेग 1897 में भारत में भयंकर अकाल पड़ा जिसमें लाखों व्यक्तियों के मृत्यू हो गई. अकाल पीडितों की सहायता के लिए सरकार ने जो भी प्रयास किये वो अपर्याप्त एवं अस असंतोष जनक थे. फलता भारतिय जनता में बड़ाक शोब था. इसी समय पूना एवं बंबई में भयंकर प्लेग भैला जिससे जनता में त्राही त्राही मच गई. सरकार की ओर से प्लेग की रोक्ताम में एवं बीमारों की सहायता के लिए कुछ प्रयात्न किये गए. पर इसवी सदी के अंतिम चरण तथा बीसवी सदी के प्रारंब में चारों और आर्थिक असंतोष की लहर भैल गई थी. और भारतिय जनता सरकार की आर्थिक नीती से अत्यंत उक्षुब्ध थी. भारतिय उद्योग धंदे नश्ट हो चुके थे. बेकारी की संख्या बढ़ और जनता करके बोज से कराह रही थी. अकाल और महमारी के कारण जनता की तबाही और भी बढ़ती जा रही थी. इन बातों को क्रांती की ओर प्रेडित किया गया. उन्हें विश्वास हो गया कि भारत की गरीबी का मुख्य कारण विदेशी शासन है. चौथा, लौड करजन का शासन. लौड करजन ने अपने शासनकाल में कुछ ऐसे अलोगप्रिय कदम उठाए जिससे ब्रिटिश सरकार के प्रती विरोध तेज हुआ और उग्र राष्ट्रवाद के विकास में मदद मिली. उसका कहना था कि वो कॉंग्रेस की कष्ट रहित मृत्यू में पूरा सहयोग देगा. उसका सबसे अलोगप्रिय कार्य बंगाल का विभाजन था. इसके फलसुरूप एक उग्र आंदोलन आरंभ हो गया. पांचवा, राष्ट्रिय घटनाओं का प्रभाव ततकालीन अंतर राष्ट्रिय घटनाएं भी भारत में उग्र आंदोलन के लिए सहायक सिद्ध हुई. 1896 एसवी में अभी सीनिया ने इटली को पराजित किया और 1905 में छोटे से जापान ने विशाल रूस को हराया. किसी यूरोपीय राष्ट्र पर किसी एशियाय राष्ट्र की ये पहली विजय थी. रूस की हार के बाद वहां चल रही ग्रांती का उद्देश्य, जार के निरंकुष शासन को समाप्त करना था, पर उसे कुचल दिया गया. इन घटनाओं का भारतिय राष्ट्रवादियों पर भी प्रभाव पड़ा. फलतह सारे देश में एक नई स्फूर्ती आ गई और समस्त देश ब्रिटिश आधिपत्य से मुक्त होने के लिए व्यग्र हो गया. इन सब कारणों से भारतिय राजनीती में उग्रवाद का जन् गरम पंतियों का नेत्रित्व बाल गंगा धरतिलक, विपन चंद्रपाल, लाला लाशपत राय कर रहे थें जिन्हें लाल बाल पाल कहा जाता है. बंगाल का विबाजन बंग भंग योजना उस समय बंगाल राष्ट्रिय आंदोलन का केंद्र था. बंगाल का शिक्षित वर्ग, हिंसक और अहिंसक दोनों तरह के आंदोलनों में आगे था. अतह लौड गरजन ने 1905 में बंगाल को दो भागों में बाटने की घोशना, पूर्वी बंगाल और पश्चिम बंगाल. उसका तर्क था, बंगाल एक बहुत बड़ा प्रांथ है और शासन की सुविधा के लिए उसका विभाजन आवश्यक है. पर उसकी इस योजना का अस पर आघात समझा. बंगाल के लोग इस विभाजन के विरुद्ध उठ खड़े हुए. स्वदेशी आंदोलन बंगाल विभाजन ने असंतोश और अशान्ती की धधकती आग में घी का काम किया. इससे बंगाल में एक तूफान फूट पड़ा, जो शीग्र ही सारे देश में फैल गया. फिर उथल पुथल का जो दौर शुरू हुआ, उसमें बहिशकार और स्वदेशी आंदोलन की नी प्रदर्शन की ये गया. सुरंद्रनाथ बैनर जी के नेतरित्व में स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ. बड़ी बड़ी विरोध सभाय हुई और विदेशी वस्तूओं का बहिशकार शुरू हुआ. विदेशी वस्तूओं की दुकानों की पिकेटिंग शुरू हुई और विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई. इस विभाजन का विरोध बंगाल के हिंदूओं और मुसल्मानों दोनों न किया. बंगाल में उस दिन शोक दिवस मनाया गया. विभिन शहरों में सभाय हुई और प्रदर्शन किये गए. विभाजन को समाप्त करने के लिए वंदे मातरम गाना गाती हुई मंडलियां घूमने लगी. गरम तथा नरम दल दोनों के नेताओं ने मिलकर विभाजन का विरोध किया. सारे देश में रोश फैल चुका था. स्वदेशी आंदोलन की लहर महराष्ट्र तक पहुँची. इसी भीच, क्रांती कारियों ने सश चस्त्र आंदोलन भी चलाया. 1905 और 1906 के अधिवेशन में स्वदेशी आंदोलन का समर्थन किया गया. स्वदेशी प्रचार और विदेशी बहिशकार आंदोलन में चात्रों की प्रमुक भूमिका रही. इस तरह 1905 को भारतिय स्वतंत्रता संग्राम का विभाजन बिंदु माना जाता है. लाला लाजपत राय स्वदेशी को देश की मुक्ती का साधन मानते थे. उनका कहना था कि स्वदेशी आंदोलन लोगों में आत्म सम्मान, आत्म निर्भरता और आत्म विश्वास तथा पुरुशार्थ की भावना जगाएगा. उनका विश्वास था कि स्व प्रतिभा का उप्योग, धर्म, रंग या जाती का भेदभाव किये बिना कर सकते हैं। उनका विचार था कि स्वदेशी को संयुक्त भारत का साजा धर्म बन जाना चाहिए। बहिशकार आंदोलन के बारे में लाला लाजपत राय का कहना था कि सरकार की प्रतिष्ठा ही प्रमुख वस्तू है और विदेशी बहिशकार आंदोलन उस प्रतिष्ठा की जड़ पर चोट करता है। उनके शब्दों में वो भ्रमक वस्तू जिसे विप्रतिष्ठा कहते हैं सत्ता से अधिक शक्तिशाली है और हम बहिशकार द्वारा इस पर चोट करना चाहते हैं। सरकारी भवनों से अपना मुँ मोडना और उसे जनता के जोपड़ों की ओर घुमाना चाहते हैं। इसी बीच सरकार ने दमन का सहरा लिया। उन स्कूलों की मान्यता छीन ली गई तथा सहायता बंद हो गई जहांके ख्षात्रों ने बहिशकार आंदुलन में भाग लिया था। जुलूसों पर लाठी चार्ज होने लगे सभाओं पर प्रतिबंद लगा दिया गया। विभिन्न तरीकों से जनता में आतंक फैलाने के प्रयास किये गए। तो हम शांती पूर्वक रहकर इसका विरोध करेंगे और अगर ये गयर कानूनी है तो इससे गयर कानूनी ढंक से निप्टा जाएगा। उन्होंने कॉंग्रेस को नारा दिया। स्वराज मेरा जन्मसिद्धादिकार है और मैं इसे लेकर ही रहूँगा। कॉंग्रेस में दो दल नरम दल और गरम दल जिन्हें नरम पंथी और उगर पंथी कहते थे। स्वदेशी आंदोलन के पूर्व ही कॉंग्रेस में दो दल हो चुके थे। नरम दल एवं गरम दल। कॉंग्रेस के पुराने नेता शांती पूर्ण तथा वैधानिक धंग से अपनी मांगें पूरी कराना चाहते थे। ऐसे लोग नरम दल के समर्थक कहलाएं। इन में दादा भाई नौरो जी, फिरोट शामेता, सुरेंदरनात बैनर जी, गोपाल कृष्ण गोखले आदी शामिल थे। इसके विपरीत दूसरे वर्ग में लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपतराय, विपन चंद्रपाल प्रमुक थे। अरविंद घोष तथा खुदे राम बोस भी गरम दल के समर्थक थे। बाल गंगाधर तिलक को उनके राजद्रोही लेखों और भाषणों के लिए 18 महिने की कड़ी सजा मिली। इस राष्ट्रवादी ने प्रचार कार्य के उद्देश से मराठी में केसरी नामक पत्र निकाला। तथा राष्ट्री भावनाओं को जागरित करने के लिए पती तथा शिवाजी उत्सवों का फिर से आयोजन करना शुरू किया। उन्होंने धार्मिक योजनाओं के माध्यम से भारतियों से एक जुठ होने का आहवान किया। इसी क्रम में बंगाल के लोगों ने काली पूजा की प्रथा आरंभ की। राजनीतिक अधिकार प्राप को बातों से प्रभावित करके प्राप्त किया जा सकता है। जबकि हम समझते हैं कि केवल भारी दबाव डाल कर ही इन्हें प्राप्त किया जा सकता है। 502 संखर्श के लिए जनता को खास कर युवकों को आगे लाए। यही उनकी एक प्रमुख देन थी। कॉंग्रेस का न अलग चलाते रहे। उस वर्ष दोनों दलों ने फिर मिलकर एक साथ काम करने का निश्चे किया। कॉंग्रेस के गरम दलवालों में एक वर्ग ऐसा भी था जो बलपूर्वक अंग्रेजी राज को समाप्त करना चाहता था। वे समवैधानिक आंदोलनों में कतई विश्वास नहीं करते थे। उनका विश्वास था कि ब्रिटिश अधिकारियों को आतंकित करके वे पूरे सरकारी तंत्र पर पर प्रभाव डाल कर उनका मनोबल तोड़ सकेंगे और इस तरह स्वतंतरता प्राप्त कर लेंगे। स्वतंतरता प्राप्ती के लिए वे किसी भी साधन का प्रयोग उच्चित समझते थे। इनके द्वारा मुजफर नगर के बदनाम जज किंग्स फोर्ड की बग्गी पर 30 अप्रेल 1908 को बम भेगा गया। दुरभाग्य से उस गाड़ी में दो महिलाएं भी थी जो मुजफर पुर के एक वकील पिंगल कैनेडी की पतनी और पुत्री थी। बम के कारण दोनों की मृत्य हो गई। चाकी ने वहीं आत्महत्या कर ली पर खुदी राम बोस पकड़े गए और उन्हें फासी की सजा दे दी गई। इस घटना के दो महिने बाद ही कलकत्ता में एक बहुत बड़ी क्रांतिकारी योजना का पता लगा जिसमें अरविंद घोष और अन्य युवक गिरफतार कर लिए गए। ये घटना सामान्यत अलीपूर शडियंत्र केस के नाम से प्रसिद्ध हैं। इसमें कनाई लाल और सत्येंद्र को फांसी की सजा मिली। अरविंद घोष छोड़ दिये गए। लेकिन क्रांतिकारीयों के होसले इतने बुलंद थे कि उन्होंने पुनह दिल्ली में एक राजकी जुलूस में हाथी पर जाते हुए वाइसराय हार्डिंग पर बंफेका ज भाराष्ट्र के क्रांतिकारियों में श्याम कृष्ण वर्मा, विनायक दामोदर सावरकर और गणेश सावरकर प्रमुक थे। क्रांतिकारी अंदोलन के संगठन भारत के बाहर यूरोप और अमेरिका में भी चले। इनमें सबसे प्रमुक संगठन गदर पार्टी था। ग दमन और सुधार क्रांतिकारियों से घबरा कर सरकार ने जबरदस्त दमनकारी उपायों से काम लिया. ये दमन बंगाल, महराश्ट्र, पंजाब और तमिलनाडू में तेज था. 1906 में राजद्रोह सभा का कानून बनाया गया. इसके अनुसार सार्वजनिक शान्ती में बाधा पहुचाने वाली सभाओं पर प्रतिबंध लगाया गया. 1910 में भारतिय प्रेस अधिनियम बनाया गया. इसके अनुसार विद्रोह भड़काने वाली सामगरी छापने पर समाचार पत्रों के संपादकों को सजा देने के लिए अधिकारियों को व्यापक अधिकार दिये गए. अनेक पत्र-पत्रिकाएं बंद कर दी गई. अनेक नेता कैद कर लिए गए. कुछ को निर्वासित कर दिया गया. केसरी में दो लेखों के प्रकाशन के कारण लोकमान तिलक को बर्मा के मांडले जेल में भेज दिया गया. राश्ट्रिय आंदोलन को कुचलने के साथ साथ सरकार ने सुधार की नीती भी अपनाई. इसी उदेश से 1909 में मोरले मिंटो सुधारों की घोशना की गई. इस एक्ट द्वारा भारतियों को कुछ राजनीतिक सोविधाएं दी गई. केंद्रिय तथा प्रांतिय विधाई परिशदों के सदस्यों की संख्या बढ़ा दी गई. साथ ही कुछ और निर्वाचित सदस्यों की भी विवस्था की गई पर इन निर्वाचित सदस्यों का निर्वाचन जमिदारों एवं चैंबर ओफ कॉमर्स द्वारा किया जाता था जनता द्वारा नहीं मुसल्मानों को खुश करने के उद्देश से उनके लिए अलग निर्वाचन क्षेतर की व्यवस्था भारत के लिए अत्यंत घातक सिद्ध हुई ये व्यवस्था बाटों और राजकरों की सामरा जिवादी नीती के तहट अंग्रेजों की एक सोची समझी चाल थी इसके परिणाम स्वरूप हिंदूओं और मुसल्मानों में कटुता बढ़ती गई और अंततो गत्वा 1947 में भारत का विभाजन होकर रहा नरम पंथी नेताओं ने मारले मिंटो सुधारों का पूरी तरह समर्थन नहीं किया उन्होंने अलग निर्वाचन क्षेत्र का विरोध किया पर उन्होंने इन सुधारों को लागू करने में सरकार का साथ देने का फैसला किया लेकिन गरम पंथियों ने इन सुधारों का कड़ा विरोध किया मुस्लिम नेताओं ने भी अलग निर्वाचन क्षेतर की व्यवस्था की निंदा की 1909 के कॉंग्रेस अधिवेशन में एक प्रतिनिधी ने कहा कि अलग निर्वाचन क्षेतर का अर्थ पूरे भारत का ही विभाजन है और ये बंगाल के विभाजन से अधिक खतरनाक है मुसलिम सांपरदाइक्ता का जन्म आंदोलनों को दबाने के उद्देश से ब्रिटिश सरकार ने भारती राजनीती में हिंदू मुसलिम सांपरदाइक्ता का बीज बोने की नीती अपनाई फूट डालो और शासन करो रोमनों के इस पुराने सूत्र का उप्योग अंग्रेजों ने रोमनों के तुलना में अधिक सफलता से किया उन्होंने मुसल्मान नेताओं को सलाह दी कि उनका कल्यान हिंदूों से अलग रहने में ही है उनके प्रयासों से मुसलिम समाज में एक ऐसा वर्ग उत्पन हुआ जो भारती राष्ट्री आंदोलन को हिंदूों का आंदोलन बताने लगा और कॉंग्रेज से अलग रहने लगा मुसलिम लीग की इस्थापना भारत की प्रोचसाहन से आगा खां के नेत्रित्व में मुसल्मानों का एक शिष्ट मंडल अक्टूबर 1906 में शिमला में तातकालीन वाइसराय लौड मिंटो से मिला आगा खां एक धार्मिक नेता थे वे काफी धनी व्यक्ती थे और प्रायह यूरप में ही रहते थे शिष्ट मंडल में उनके साथ धाका के नवाब सलिमुला थे फलता तीन महीने के भीतर 30 दिसंबर 1906 को मुसलिम लीग की इस्थापना हुई आगा खां उसके प्रमुक सूत्रधार थे मुसलिम लीग के कुछ उद्देश थे पहला भारत के मुसल्मानों में ब्रिटिश सरकार के प्रती वफादारी की भावना जागरत करना तथा सरकार के प्रती कोई गलत फहमी हो तो उसे दूर करना दूसरा, भारतिय मुसल्मानों के राजनीतिक अधिकारों और हितों की रक्षा और उनके समस्याओं के समाधान के लिए सम्मान के साथ सरकार के समक्ष उपस्तित होना तीसरा अन्य सुधारों के प्रती किसी प्रकार के विरोध की भावना को रोकना 1909 में मारले मिंटो सुधार के अनुसार मुसल्मानों के लिए प्रथक निर्वाचन की व्यवस्था की गई जिससे सामप्रदाइक्ता और भी बढ़ गई फिर भी अधिकाधिक मुसल्मान राष्ट्रिय आंदोलन में शामिल होते रहे मौलाना अबुलकलाम आजाद में अलहिलाल और मौलाना मुहमद अली ने अंग्रेजी में कॉमरेड तथा उर्दू में हमदर्द का प्रकाशन शुरू किया इससे मुसलिम समाज में चेतना आई प्रथम विश्वयुद्ध के समय मुसल्मान भी बढ़ी संख्या में ब्रिटिश विरोधी संघर्ष में शामिल हुए सरसयद एहमद खान ने सरकार और मुसल्मानों के मध्य सौहार्द पूर्ण संबंद इस्थापित करने का प्रयात्न किया कॉंग्रिस लीग समझोता या लखनव पैक्ट 1913 में मुसलिम लीग ने भी अपना उद्देश्य स्वराज प्राप्ति घोशित किया इसी समय मुहमद अली जिन्ना लीग में शामिल हुए और उन्होंने राष्ट्री एकता कायम करने की चेश्टा की 1916 में कॉंग्रिस और लीग में एक समझोता हो गया जो लखनव पैक्ट के नाम से प्रसिद्ध है कॉंग्रिस लीग योजना तैयार हुई जिसके अनुसार कॉंग्रिस ने मुसल्मानों के प्रथक निर्वाचन को स्विकार किया और मुसलिम अल्प संख्यक प्रांतों में मुसल्मानों के अनुपात से अधिक प्रतिने धित्व देने के निरने को स्विकार किया फिर कॉंग्रेस और लीग दोनों ने मिलकर सरकार से मांग करने का निर्णे किया पहला विधाई परिशदों में अधिकांश सदस्यों का निर्वाचन होना चाहिए दूसरा इस विधाई परिशद को पहले से अधिक शक्ती दी जानी चाहिए तीसरा, वॉसराय की कार्यकारणी में कम से कम आधे सदस्य भारतिय होने चाहिए प्रथम विश्व युद्ध का प्रभाव 1914 में प्रथम विश्व युद्ध छड़ा इस युद्ध का प्रभाव भारत के राष्ट्रिय आंदोलन पर भी पड़ा ब्रिटिश सरकार ने घोशना की कि इंगलैन राष्ट्रियता और लोकतंतर की रक्षा के लिए युद्ध में सम्मिलित हो रहा है युद्ध छड़ने के पस्चात ब्रिटिश सरकार ने भारत सचिव मौन्टेक्यू ने घोशना की कि युद्ध के बाद धीरे धीरे भारत में उत्तरदाईत्व पूर्ण शासन स्थापित किया जाएगा। भारतिय जन्ता इससे अत्याधिक प्रभावित हुई। अतह सब ने युद्ध में सरकार का पूरा सहयोग किया। गरम दल और नरम दल में मेल। जून 1914 में लोकमान्य बाल गंगा धर तिलक मांडले जेल से छूट कर भारत आए। इसी वर्ष आईरिश महिला श्रिमती एनी बेसंट कॉंग्रिस में शामिल हुई। श्रिमती एनी बेसंट ने गरम दल और नरम दल में मेल कराने का प्रयास किया। बाखिल भारतिय होम रूल की स्थापना की। तिलक ने होम रूल आंदोलन का प्रचार अपने समाचार पत्र मराथा द्वारा किया। शिर्मती एनी बिसंट ने समाचार पत्रों द्वारा इस आंदोलन का व्यापक प्रचार किया। शीग्र ही ये आंदोलन सारे देश में फैल गया। होमरूल आंदोलन का उद्देश्य जनता के स्वशासन की भावना का प्रचार करना था। इसकी कार्य पद्दिती शांती मैं और अहिंसात्मक थी और इसमें सरकारी कानूनों को तोड़ने या विरोध करने का स्थान नहीं था। इसका लक्ष था प्रचार द्वारा सरकार पर अपनी मांगों का प्रभाव डालना। आंदोलन का आरंभ और प्रचार। होमरूल आंदोलन का तीवर गती से प्रचार हुआ जिससे एक दो वर्षों के अंदर ही इसकी काफी प्रगती हुई। तिलक एवं एनी भिसंट के नित्रित्व में ये आंदोलन लखनों के साथ-साथ महराष्ट्र, पंजाब व करनाटक तक फैल गया। जनता में स्वशासन प्राप्ति के लिए राजनीतिक चेतना उत्पन करने में इस आंदोलन को आश्चर यजनक सफलता मिली। आंदोलन का दमन। इस आंदोलन की प्रगती देखकर सरकार को घबराहट हुई और उसने इसके दमन का निश्चय किया। तिलक को राजनीतिक कार्यकलाप बंद करने का आदेश दिया गया। तथा शिर्मती एनी बीसेंट को नजर बंद कर लिया गया। उनका पत्र न्यू इंडिया जब्त कर लिया गया। तिलक के आंदोलन करने की धमकी देने पर सरकार ने शिर्मती एनी बिसंट को छोड़ दिया। उसी समय भारत सचिव मौन्टेग्यू ने एक महत्वपूर्ण घोशना की। जिसमें कहा गया कि भारतियों को धीरे धीरे उत्तरदाई शासन सौपा जाएगा। इस घोशना से हो कुमरूल आंदोलन कुछ शिथिल पड़ गया। भारतिय राष्ट्रियता के विकास में इस आंदोलन का महत्वपूर्ण स्थान है। एक समविधानिक एवं प्रचारात्मक आंदोलन होने के कारण भारतिय जनजीवन इससे विशेश रूप से प्रभावित हुआ। युद्ध का अंत और मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार युद्ध का अंत उनी सो अठारा में प्रथम विश्व युद्ध का अंत हुआ। के स्थिती खराब हो गई। युद्ध काल में स्थापित अनेक कारखाने बंद कर दिये गए। इससे उनमें कार्यरत श्रमिक बेकार हो गए। फलता श्रमिकों के घर असंतोश व्याप्त हो गया। इन्फ्लुएंजा की महमारी से अनेक लोगों की मृत्यू हो गई। युद्ध के बाद अनेक देशों में राश्ट्रवाद की भावना तीवर गती से जागरित होई। जर्मनी, आस्ट्रिया और रूस के निरंकु शासन तंत्र नश्ट हो गए। इसका विश्व की राजनीती पर व्यापक प्रभाव पड़ा। सोवियत संग में समाजवाद की स्थापना होई। सोवियत संग की सरकार ने पराधीन देशों को सिर्फ पूर्ण स्वतंत्रता के अधिकार की मानिता ही नहीं दी। वरन उसके स्वतंत्रता आंदोलन को प्रोथसाहित भी किया। एशिया में जो देश उसके आधीन थे सब को मुक्त कर दिया गया। 1919 इसवी में ब्रिटन की पार्लियमेंट में मौन्टेग्यू की घोषना के आधार पर भारतिय शासन में सुधार के लिए एक कानून बनाया गया। जिसे मौन्टेग्यू चेम्सफोर्ट सुधार या 1919 का भारत शासन अधिनियम कहते हैं। इससे भारतिय नेताओं एवं जनता सभी को बड़ी निराशा हुई। भारतियों को ये आशा थी कि उन्हें शासन में अधिकार मिल जाएगा। पर ये आशा पूरी नहीं हुई। फलतह राश्ट्रिय आंदोलन में और भी तेजी आ गई। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम 1919 की कुछ विशेषताएं इस प्रकार हैं। पहला, इंडिया काउंसिल के भारतिय सदस्यों की संख्या दो से बढ़ा कर तीन कर दी गई। दूसरा, भारतिय सचिव को भारतिय कोश के स्थान पर ब्रिटिश राजकोश से वेतन दिया जाने लगा। केंद्रिय एवं प्रांतिय सरकारों के अधिकार क्षेत्र स्पष्ट रूप से बांट दिये गए। केंद्रिय धारा सभा का स्वरूप बदल दिया गया। अब एक सदन की जगे हैं, दो सदनों की व्यवस्था की गई. निचले सदन को Legislative Assembly और उपर के सदन को राज्य परिशद यानि Council of States कहा गया. निचले सदन के सदस्यों की संख्या 145 निर्धारित की गई. इसमें 103 निर्वाचित सदस्य और 42 गवर्नर जनरल द्वारा मनोनीत सदस्य होते थे. राज्य परिशत के सदस्यों की संख्या 60 निर्धारित की गई. इसमें 33 निर्वाचित सदस्य तथा 27 गवर्नर जनरल द्वार 5. प्रांतों में सिर्फ एक ही सदन की व्यवस्था थी. इसका नाम legislative counselling रखा गया. इसके सदस्यों की संख्या प्रांतों की जन संख्या के आधार पर निर्धारित की गई थी. अतव विभिन प्रांतों में सदस्यों की संख्या अलग-अलग थी. सदस्यों की निवनतम संख्य 23 और अधिक्तम संख्या 149 निश्चित की गई थी चटवा, प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली के तहट प्रांतिय विशेयों को दो भागों में विभाजित किया गया संरक्षित और हस्तांतरित, भूमीकर, सिचाई, न्याय, पुलिस, राजस्व, फैक्टरी, जेल आधी संरक्षित विशाय माने गए इनका प्रबंध गवर्नर जनरल अपनी काउंसिल की सहायता से करता था तथा काउंसिल गवर्नर के प्रती उत्तरदाई होती थी काउंसिल के सदस्यों की संख्या चार से अधिक नहीं हो सकती थी इनकी नियुकती पांच वर्ष के लिए की जाती थी स्थानिय शासन, शिक्षा, और द्योग एक उन्नती, स्वास्थ्य, क्रिशी, इत्यादी, हस्तांतरित विशाय माने गए जिनका प्रबंधन गवर्णर जनरल अपने मंत्री मंडल की सहायता से करता था ये मंत्री मंडल प्रांतिय विधान सभा के प्रती उत्तरदाई होता था यद्यपी अधीनियम के मंत्रियों की संख्या निश्चित नहीं थी परंतु व्यवहार में दो या तीन मंत्री होते थे जिन्हें नियुक्त तथा पदिच्युत करने का अधिकार गवर्नर को था मंत्री विधान सभा से मनुनीत किये जाते थे गवर्नर मंत्रियों के सभी परामर्ष मानने के लिए बाध्य नहीं था सात्मा अप्रत्यक्ष निर्वाचन की पद्धती समाप्त कर दी गई अब प्रत्यक्ष निर्वाचन की व्यवस्था की गई पर वोट का अधिकार संपत्ती के आधार पर ही दिया गया आठमा, संप्रदायों के आधार पर निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था जारी रही नौवा, भारत सचिव एवं उसके कर्मचारियों के वेतन का भुक्तान इंग्लैन के राजस्वे से करने की व्यवस्था की गई दसवा, दस वर्षों के पस्चार इस सुधार अधीनियम के कार्यानवयन की जाच के लिए एक कमीशन नियुक्त किया गया इस सुधार अधीनियम से कॉंग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों को ही निराशा हुई तथा दोनों ने ही इसकी निंदा की ये सुधार अधीनियम स्वराज की मांग से बहुत दूर था। फलता जनता को भी बड़ा असंतोश हुआ। उसने आंदोलन को और तीज करने का निश्चे किया। केसरी और मराठा नामक दो समाचार पत्र प्रकाशित किये थे। वे 1890 में कॉंग्रिस में सम्मिलित हुए। महराष्ट के राष्ट्रिय आंदोलन को सुसंगठित करने की उन्होंने बड़ी चेश्टा की। उन्होंने वहां के नवयुवकों में आत्म विश्वास, आत्म बल अंगठित किया, जिसका उद्देश राजनीतिक एवं धार में दोनों था। इसके बाद राजनीतिक उद्देश से उन्होंने 1895 में शिवाजी उत्सव प्रारंब किया, जिसका उद्देश ये था कि लोग शिवाजी के आदर्शों पर चलकर भारत को अंग्रेजों के और 1897 के प्लेग के दिनों में सच्ची भावना और देशभक्ती का प्रमाण इन्होंने दिया। 1905 में बंग-भंग आंदोलन के समय उन्होंने उदारवादी दल की नीती तथा सरकार की दमन नीती की कटू आलोचना की। उन्होंने भारतियों का उत्साह बढ़ाया तथा उनमें आत्म सम्मान एवं आत्म विश्वास की भावना जागरित की। बंग-भंग आंदोलन के बाद वे विपिन चंदरपाल के साथ मिलकर उग्रवादी आंदोलन का संचालन करने लगे। उनका निश्यत मत था कि कॉंग्रेस की नर्मी और राजभक्ती से स्वतंतरता की प्राप्ती संभव नहीं है। उनका कहना था कि राजनीतिक अधिकार लेने के लिए लड़ना पड़ेगा। उन्होंने ही सर्वप्रथम स्वराज का नारा लगाया। और बताया कि स्वराज मेरा जन्मसिध अधिकार है और मैं इसे लेकर ही रहूंगा। परंतु ततकालीन अधिकांश नेता उदारवादी थे अता दोनों में मतभेद हो गया ये मतभेद 1907 के सूरत कॉंग्रेस के समय इतना तीवर हो गया कि दोनों यानि गरमदल और नरमदल के नेताओं में फूट पड़ गई तब वे कॉंग्रेस के बाहर आ गए बंगाल विभाजन के विरुध आवाज उठाने के दंड में उन्हें निर्वासित कर मांडले बर्मा के जेल भेज दिया गया मांडले जेल में उन्होंने गीता रहस्य तथा the Arctic home of दी वेदाज की रचना की 1915 में नरम विचार वाले नेताओं तथा गरमदली ये विचार वाले नेताओं में मेल होने पर व श्वास रखने वाले लाला लाजपतराय दूसरे महाननेता थे। उनका जन्म 28 फरवरी 1865 को जगराव जिला लुधियाना में हुआ था। उन्होंने देश प्रेम से प्रेरित होकर एक सच्चे देशभक्त के रूप में न केवल राजनीती क्षेत्र में बलकि सामाजिक शेत् कुछ दिनों तक उन्होंने हिसार तथा लाहोर में वकालत भी की। डिएवी कॉलेज लाहोर की स्थापना कश्रे लाला लाजपतराय को ही जाता है। वे 1880 में कॉंग्रेस के सदस्य बने और अंतिम समय तक बड़ी लगन से राजनीती क्षेत्र में काम करते रहे। साहस और वीर्ता के अद्वितिय गुण के आधार पर ही उन्हें पंजाब केसरी शेरे पंजाब कहा जाता था। उन्होंने बाल गंगाधर तिलक एवं विपिन चंदरपाल के साथ मिलकर कार्य किया। लाल बाल पाल की त्रिमूर्ती इतिहास प्रसिद्ध है। 20 अक्टूबर 1928 को लाला लाजपत राय के नेत्रित्व में साइमन कमीशन का विरोध प्रदर्शन किया। पुलीस के एक गोरे अधिकारी सेंडर्स ने उन पर बड़ी बेदर्दी से लाठी से प्रहार किया। जिसके कारण 17 नवंबर 1918 को उनका देहांत हो गया। विपिन चंद्रपाल स्वदेशी आंदोलन के एक महान नेता थे। उनका जन्म 1858 में सिलहट यानी असम में हुआ था। 1887 में वे कॉंग्रिस में सम्मिलित हुए। वे भी तिलक, लाजपत राय और अर्विंद घोश की तरह उग्रवादी थे। 1905 में स्वदेशी आंदोलन के समय उन्होंने न्यू इंडिया, वंदे मातरम इत्यादी पत्रिकाउं द्वारा, स्वदेशी उद्योग और स्वदेशी शिक्षा की आवश्यक्ता पर बल दिया। वे लगभग तीन वर्षों तक रहें। वहां से लोटने के बाद वे कॉंग्रेस से अलग हो गए। क्योंकि गांधी जी के शांतिपूर्ण नीतियों में उन्हें आस्था नहीं थी। 1932 में उनका देहान्त हो गया। अरविंद घोश का जन्म 15 अगस्त 1872 को बंगाल के एक संपन परिवार में हुआ था। वे क्रांतिकारी दल के एक प्रमुक नेता थे। उन्होंने भी बंगाल विभाजन का घोर विरोध किया था। उनका भी ये विचार था कि भारत को भिक्षा वृत्ती से स्वतंत्रता नहीं मिलेगी। इसके लिए संघर्ष आवश्यक है। उन्होंने बंगाल में गुप्त क्रांतिकारी दल का संगठन किया। वे उसके प्रधान संचालक थे। इसी काम के लिए पूना में बैठे हुए लोकमा निबाल गंगाधर तिलक और कलकत्ता में बैठे हुए दोनों में बड़ा गहरा संबंद था। उन्होंने न्यू इंडिया और वन्दे मात्रम नामक पत्रिकाओं का संपाधन कर लोगों में राश्ट्रियता की भावना का प्रचार किया। ब्रिटिश सरकार ने उनके विरुद्ध कई प्रकार के शडियंत्र किये। स्मरनिय बिंदू उग्र राश्ट्रवाद का जन्म बीसवी सदी के आरंब होते ही भारत और विदेशों में कुछ ऐसी घटना घटित हुई जिससे भारत में क्रांतिकारी चेतना का विकास हुआ तथा उग्र राश्ट्रवाद का जन्म हुआ। बाल गंगाधर तिलक, विपिन चंद्रपाल, लाला लाजपत राय आदी इसी नए वर्ग के नेता थे। ये सभी उग्र राश्ट्रवादी कहलाए। बंगाल का विभाजन लोड कर्जन ने, 1905 में हिंदू मुसल्मानों में फूट डालने, एवं बंगाल की राश्ट्री एकता को नष्ट करने के लिए बंगाल को दो भागों में बाटने की घोशना की। कॉंग्रेस में दो दल इसी समय कॉंग्रेस में दो दल हो गए, नरम दल और गरम दल क्रान्तिकारी आंदोलन कॉंग्रेस के गरंदल में एक वर्ग ऐसा भी था जो बलपुर्वक अंग्रेजी राज झे को समाप्त करना चाहता था स्वतंत्रता प्राप्ती के लिए इस वर्ग के नेता किसी भी साधन का प्रयोग उचित समझ्सते थे वे सभी क्रांतिकारी कहलाए उन्होंने क्रांतिकारी आंदोलन आरंब किया क्रांतिकारी आंदोलन का सरकार ने बड़ी बेरहमी से दमन किया मारले मिंटो सुधार 1909 में मारले मिंटो एक्ट पास किया गया इसके अनुसार भारतियों को कुछ राजनीतिक सुविधाएं प्रदान की गई मुसलिम लीग की स्थापना 1906 में आगाखा ने मुसलिम लीग की स्थापना की कॉंग्रेस लीग समझोता 1916 में कॉंग्रेस और लीग में एक समझोता हुआ जो लखनव पैक्ट के नाम से प्रसिद्ध है प्रथम विश्वयुद्ध का प्रभाव 1914 में प्रथम विश्वयुद्ध छड़ गया ब्रिटिश सरकार की मॉंटेग्यु घोषना के बाद युद्ध में भारतियों ने सरकार का पूरा सहयोग किया नरम दल और गरम दल में मेल प्रथम विश्वयुद्ध के काल में परिस्थिती वश नरम दल और गरम दल में मेल हो गया होम रूल आंदोलन 1916 में होम रूल आंदोलन आरंब हुआ सरकार ने इस आंदोलन का भी दमन किया प्रथम विश्वयुद्ध के समाप्त होने के बाद मौन्टेग्यू की घोशना के आधार पर भारतिय शासन में सुधार के लिए 1911 का भारत शासन अधीनियम पास हुआ अरपारेडियो.com की प्रस्तुती इतिहास का अभ्यास